Rose Tree दो चार
दोस्तों, यहाँ कुछ पैटर्न हैं जो लिए गए हैं आपकी एन सी ई आर टी की कक्षा दूसरी की पुस्तक गणित का जादू के पाठ पाँच से। तो चलिए देखते हैं ये पैटर्न आखिर है क्या और इन्हें हम पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमें कुछ अंक भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ अल्फ़ाबेट्स यानी कि ए बी सी डी भी दिखाई दे रहे हैं और हमें हिंदी के अल्फ़ाबेट्स भी दिखाई दे रहे हैं, हमें दिखाई दे रहे हैं कुछ हिंदी के अक्षर भी। तो चलिए देखते हैं यहाँ कौन से पैटर्न जो हैं वो हैं और हम उन्हें पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं यह वाला पैटर्न। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आया है ए ए, फिर आया है बी बी और फिर सी सी। अब यहाँ पर अगला जो अल्फ़ाबेट होगा वो क्या आएगा? तो अगर हम ध्यान से देखें तो क्या पैटर्न बनता आ रहा है। ए के बाद ए आया दो बार, ए के बाद आता है बी, बी के बाद आता है सी। जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं वो दो दो बार आ रहे हैं। तो ए बी सी के बाद आएगा डी डी, फिर आएगा E E, F F, G G, और जी जी के बाद क्या आता है? जी के बाद जी के बाद आता है एच एच। तो हमारा ये पहला पैटर्न जो है वो पूरा हो चुका है। अब हम देखते हैं इस पैटर्न को। सबसे पहले यहाँ आया है डे, उसके बाद आया है नाइट, और नाइट के बाद फिर से डे और फिर से नाइट। तो अब अगला जो यहाँ पे वर्ड आएगा यानी शब्द आएगा वो क्या आएगा? कैसे चल रहा है pattern? Day night, day night. दोस्तों असल में भी तो यही होता है ना, पहले दिन आता है फिर रात आती है, फिर दिन फिर रात। तो यहाँ पे भी जो ज़िंदगी में सच में पैटर्न चलता है वही हमें दिख रहा है। तो डे नाइट डे नाइट, और अब क्या आएगा? नाइट के बाद फिर से क्या आता है? दिन। तो यहाँ आ जाएगा डे, और डे के बाद आती है नाइट, नाइट के बाद आता है डे, और डे के बाद आता है आती है नाइट। तो यहाँ पे हमारा दूसरा पैटर्न भी जो है वो पूरा हो चुका है। अब हम देखते हैं अगला पैटर्न। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आया है एक, फिर आया है दो और फिर एक। तो अब अगली संख्या क्या आएगी? अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है? वन के बाद टू, टू के बाद वन, तो वन के बाद दोबारा से आएगा टू, इसके बाद आएगा एक, फिर दो, फिर एक और फिर दो। तो यह हमारा पैटर्न जो है वो पूरा हो चुका है। अब चलिए हम अगला पैटर्न देखते हैं। अब यहाँ पे हमें थोड़ा ध्यान से देखना होगा। यहाँ पे संख्या भी है यानी अंक भी हैं फाइव सिक्स सेवन, और साथ ही यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स भी हैं, इंग्लिश भाषा के जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो भी हैं। तो चलिए ध्यान से देखते हैं आप पैटर्न जो है वो क्या फॉलो हो रहा है। सबसे पहले है फाइव सिक्स और सेवन। तो यहाँ पे काउंटिंग शुरू हुई है पाँच से और उस तरह से आगे बढ़ रही है। लेकिन यहाँ लेटर्स भी हैं, चलिए हम लेटर्स भी देखते हैं। यहाँ पे है पी, फिर है क्यू और फिर है आर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है?
यहाँ पर जो है लेटर्स जो हैं वो पी से शुरू होकर आगे की ओर बढ़ रहे हैं, पी क्यू आर। तो अब अगला जो अंक है, सबसे पहले हम अंक भर देते हैं और फिर हम अल्फ़ाबेट्स भर देंगे। तो जो अगला जो पैटर्न में अगला जो संख्या होगी वो क्या आएगी? पाँच के बाद छः, छः के बाद सात, तो सात के बाद आएगा आठ और आठ के बाद नौ, दस, ग्यारह और बारह। अब हम लेटर्स भी लिख देते हैं आगे। तो P आया, फिर Q आया, फिर R आया, तो R के बाद आएगा S T U V W। तो अब हमारा ये जो पैटर्न है वो हो चुका है पूरा। अब हम बढ़ते हैं अगले पैटर्न की ओर। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो सबसे पहले है पिचासी, फिर है पिचहत्तर और फिर है पैंसठ। तो अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ दस दस अंक जो हैं वो कम हो रहे हैं, बढ़ नहीं रहे हैं, कम हो रहे हैं। सबसे पहले 85, फिर 75, फिर 65। तो 65 में से भी अगर 10 कम हो जाएंगे तो क्या आएगा? यहाँ आएगा 55 यानी कि 55, और 55 में से भी 10 कम हो जाएंगे तो आएगा 45 यानी कि 45। उससे भी 10 कम हो गए तो आएगा 35, 35। उससे 10 कम हुए तो 25 यानी 25, और उससे भी 10 कम हुए तो आएगा 15 यानी कि 15। तो अब हमारा यह पैटर्न भी हो चुका है पूरा। अब हम बढ़ते हैं अगले पैटर्न की ओर। देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने एक पैटर्न बनाया है जो कि मेरे नाम से है। सबसे पहले मैंने लिखा वी, फिर ध्या, फिर वी, फिर ध्या। तो ये मेरा नाम है विद्या। तो मैंने यहाँ पे विद, we, द्या, विद्या। तो द्या के बाद अब अगला जो अक्षर और मात्रा आएगी वो क्या आएगा? यहाँ फिर से विद्या। अब दोबारा से आएगा वी और फिर आएगा द्या, फिर वी, फिर द्या। आप भी इस तरह से अपने नाम का पैटर्न बनाने की कोशिश करना। तो अब हमारे सारे patterns जो हैं वो हो चुके हैं पूरे। तो दोस्तों, हमने मिलकर बनाए इतने सारे पैटर्न और उन्हें करा पूरा। आप भी कोशिश करना कि आप भी अपने नाम से, अंकों से या फिर अल्फ़ाबेट से बना पाएँ कोई पैटर्न।